हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसके लिए पहले कढ़ाई को गर्म करेंगे और दो चम्मच घी डाल देंगे। फिर यहाँ पे डाल देंगे ग्रेट किया हुआ गाजर। गाजर जो है साढ़े सात सौ ग्राम है और इसे अच्छे से धोने के बाद फिर मैंने ग्रेट कर लिया था। इसे हमें तीन से चार मिनट तक इसे कंटिन्यू चलाना है। उसके बाद इसमें डाल देंगे हाफ लीटर दूध। दूध आप चाहें तो बराबर मात्रा में ले सकते हैं, जितना गाजर ले उतना दूध डाल सकते हैं आप। अब हमें दूध के साथ इसे पकाना है। जब तक दूध गाढ़ी नहीं हो जाती है तब तक हम गाजर के साथ ऐसे ही पकाएंगे और इसे चलाते रहना है। यहाँ पे आंच को मैंने मीडियम पे रखा है और इस तरीके से चलाते रहेंगे। यहाँ पे जो दूध है ना वो थिक हो गया है, तो यहाँ पे डाल देंगे हम चीनी। अब चीनी के साथ हमें इसे पकाना है। चीनी डालने के बाद यहाँ से और भी ज़्यादा पानी निकलेगा। जैसे चीनी मेल्ट होता है तो वहाँ से पानी रिलीज़ हो जाएगा। तो हमें इसे ऐसे ही कंटिन्यू चलाते रहना है जब तक कि ये सारे जो दूध है वो सूख ना जाए। तो पूरे दूध को हमें सुखा लेना है, लिक्विड जैसा नहीं रखेंगे। उसके बाद आप यहाँ चाहे तो इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। मैंने इलायची का पाउडर स्किप कर दिया है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ घी। तो एक से दो चम्मच यहाँ पे घी डाल सकते हैं, बाकी Dryfruits डाल सकते हैं। इसे एक से दो मिनट चला लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे हमारा जो हलवा है ना रेडी हो चुका है, तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब ये सर्व करने के लिए तैयार हो चुका है। Thanks for watching my video.